तो आखिरकार चौथा जो मेडल है वो भारत की झोली में आ गया। ये हॉकी की शक्ल में आया है, कांस्य पदक आया है। वो बेहद रोमांचक मुकाबले में Paris Olympics में भारतीय टीम ने जो टीम है स्पेन उसे हराया है। हालांकि आखिरी दौर में जिस तरह की स्थितियां रहीं कि कहीं ये मैच दो दो से टाई ना हो जाए और फिर जो नियमों के मुताबिक होता है पेनल्टी कॉर्नर पे जाना पड़े, पेनल्टी शूटआउट पे जाना पड़े, लेकिन ऐसा नहीं हुआ। बहुत बेहतरीन क्षेत्र रक्षण जिसे कहते हैं, गोल कीपिंग जिसे कहते हैं, वो हुई और जो पेनल्टी मिला था स्पेन को, जो पेनल्टी मिला था वो गोल में तब्दील नहीं कर पाई। यहीं खेल का जो रुख है वो बदल गया। तब तकरीबन 40 सेकंड बाकी थे और बॉल जो है वो स्पेन की तरफ चली गई और उसके बाद टीम इंडिया ने उस बॉल को वापस नहीं आने दिया। हालांकि बहुत ही रोमांचक मुकाबला रहा, लेकिन बेहद खुशी की बात, भारत के लिए बहुत खुशी की बात और भारत से ज़्यादा मध्य प्रदेश वासियों के लिए, छत्तीसगढ़ वासियों के लिए खुशी की बात, दोनों ही जगह मध्य प्रदेश और छत्तीसगढ़ हॉकी के ऐसे दिग्गज और नामचीन खिलाड़ी यहाँ से निकले हैं। यही वजह है कि बहुत बेसब्री से इस मैच को देखा जा रहा था और जीत के साथ ही जोश जो है वो एकदम हाई हो गया। हरमनप्रीत नो डाउट हर मैच की तरह इस बार भी उन्होंने बहुत बेहतरीन तरीके से अपना खेल दिखाया। जो दो गोल दागे हैं वो हरमनप्रीत ने ही दागे हैं। इससे पहले जर्मनी से मुकाबला हुआ था, जैसा आप, आप सभी ने देखा। जर्मनी से मुकाबले के बाद थोड़ी सी निराशा ज़रूर रही, लेकिन कई रिकॉर्ड तोड़ते हुए टीम इंडिया वहां तक पहुंची थी। मौका था कांस्य जीतने का और वो मौका आज था। आज मुकाबला शुरू हुआ और उसके बाद उनसठवें मिनट जिसका मैंने जिक्र किया अभी थोड़ी देर पहले, उनसठवें मिनट में हालांकि जब पेनल्टी कॉर्नर स्पेन को मिल गया तो थोड़ी धड़कनें बढ़ गई, लेकिन भारत लगातार दो एक से आगे रहा और आखिरकार उस पेनल्टी को गोल में तब्दील नहीं कर पाई स्पेन। उसका फायदा भारत को मिला और भारत दो एक से इस मैच को जीत चुका है। टीम इंडिया को बहुत सारी शुभकामनाएं।